हेलो फ्रेंड्स, Apna KITCHEN में आपका स्वागत है। अगर आप फिश हेड खाने के शौकीन हैं तो आज की मज़ेदार फिश हेड की रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए मैं यहाँ पे दो पीस रोहू फिश का हेड ली हूँ। आप चाहें तो रोहू फिश हेड के जगह पर कतला फिश हेड भी ले सकते हैं, या फिर जो भी फिश हेड आपको पसंद हो, जो भी आप खाते हो उसको ले लीजिएगा। तो मैं यहाँ पे रोहू फिश हेड को अच्छे से क्लीन एंड वॉश करके रख ली हूँ, लेकिन आप देख सकते हैं इनके आइज को मैं नहीं निकाली हूँ, क्योंकि मुझे बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि फिश हेड के आइज को कैसे निकालते हैं। तो फ्रेंड्स, बस ऐसे एक फिश हेड ऐसे हाथ में ले लीजिएगा और स्पून के पीछे वाले हिस्से से ऐसे देखिए निकाल लीजिएगा, बहुत ईजिली निकल जाते हैं। बस अंदर ऐसे ढुकाइएगा और हल्के हाथों से ऐसे प्रेस करते हुए इनको बाहर निकाल लीजिएगा, ये बहुत ईजिली निकल जाते हैं। देखिए इसी तरह से दूसरे फिश हेड वाले आइज को भी निकाल लेंगे। ये देखिए, बस हल्के से अंदर डालिएगा स्पून के पीछे वाले हिस्से को और ऐसे हल्के से खींच लीजिएगा, बहुत ईजिली निकल जाते हैं। देखिए तो फ्रेंड्स, देखिए ना कितना आसान तरीका है निकालने का। और ये फिश हेड का जो आइज है इनको हटा करके फेंक देंगे। ये देखिए कितने ईजिली निकल गए ये ये देखिए। तो अब हम इनको ऐसे उल्टा कर देंगे और इनको हम मैरिनेट करेंगे। इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ऐसे स्प्रेड करते हुए फैला करके चारों तरफ, और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, नमक डाल देंगे एक चौथाई चम्मच। अब इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे हाथों की हेल्प से ही इन पर अच्छे से नमक, हल्दी और मिर्च को लगा लीजिएगा, ताकि सभी मसाले फिश हेड के अंदर तक अच्छे से चले जाएं। तो बस ऐसे हाथों से रब करते हुए मसालों को लगा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, नमक, हल्दी और मिर्च को अच्छे से लगा लिए। अब हम इनको दस मिनट के लिए साइड में रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। इधर मैं दो मीडियम साइज़ के आलूओं को अच्छे से छील करके धो ली हूँ और इस तरीके से देखिए गोल गोल कट कर ली हूँ। आप इनकी मोटाई देख सकते हैं कितना होनी चाहिए। मैं एक आलू में चार भाग की हूँ। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ऐसे स्प्रेड करते हुए ऐड कर लेंगे। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और एक चौथाई चम्मच नमक। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे नमक, हल्दी, मिर्च को आलूओं के पीसेस पर लगा लीजिए। तो अच्छे से मिला लीजिएगा ताकि इन पर अच्छी सी कोटिंग हो जाए। और ऐसे जब आलू पर नमक, हल्दी, मिर्च लगा करके फ्राई करते हैं ना, तो इनका कलर बहुत ही अच्छा आता है। तो देखिए सभी आलूओं के पीसेस पर नमक, हल्दी, मिर्च को लगा लिए। अब चलिए इनको चलते हैं फ्राई करने के प्रोसेस में। अब चूल्हे पर कढ़ाई रख देंगे, गैस ऑन करके इसमें डालेंगे तीन बड़ा चम्मच सरसों का तेल। मैं यहाँ पे सरसों के तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जो आप खाते हो, जो आपको पसंद हो और जो आप कुकिंग में इस्तेमाल करते हो। तेल गर्म होने पर इसमें डाल देंगे आलूओं के पीसेस जो हम लोग मैरिनेट करके रखे थे। तो ऐसे एक एक करके सभी पीसेस को डाल देंगे। गैस का फ्लेम इस टाइम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पर आलूओं को एक तरफ से फ्राई होने देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, एक तरफ से आलू फ्राई हो गए हैं। अब हम इनको ऐसे दूसरी तरफ पलट देंगे। तो ऐसे एक एक करके सभी आलूओं को दूसरी तरफ पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी इनको हाई फ्लेम पर ही अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों तरफ से आलू फ्राई हो गए हैं। ये देखिए, मैं आपको दूसरी तरफ पलट करके दिखा देती हूँ। ये देखिए कितना सुंदर कलर आया है। तो चलिए अब हम इनको निकाल कर एक बर्तन में रख लेंगे। तो पहले ऐसे साइड में लाएंगे छोलनी की हेल्प से, ताकि जो इनका एक्स्ट्रा तेल है वो निकल करके कढ़ाई में ही रह जाए और बाकी के आलू निकाल कर एक बर्तन में रख लेंगे। तो इस तरीके से जब नमक, हल्दी और मिर्च को लगा करके आलूओं को फ्राई करते हैं ना, तो आलू खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बहुत ही ज़्यादा सौंधे सौंधे से लगते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आलूओं को निकाली और आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत कलर आया है। इधर फिश हेड को रखे हुए दस मिनट हो गया मैरिनेशन के लिए। तो चलिए अब इनको भी फ्राई कर लेते हैं। तो जिस तेल में हम लोग आलूओं को फ्राई किए थे ना, उसी में हम लोग फिश हेड को भी फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम टू हाई रखेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर एक तरफ से इनको फ्राई होने देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, फिश हेड एक तरफ से बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तब हम इनको दूसरी तरफ पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी इनको बिल्कुल अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई होने देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये दोनों तरफ से बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं। ये देखिए, मैं पलट करके आपको दिखा देती हूँ दोनों तरफ से। ये देखिए। तो चलिए अब हम इनको भी निकाल कर एक बर्तन में रख लेंगे। तो इनको भी ऐसे साइड में लाएंगे, कुछ सेकंड तक ऐसे ही रहने देंगे ताकि जो इनका एक्स्ट्रा तेल है वो कढ़ाई में ही रह जाए और इनको भी निकाल करके एक बर्तन में रख लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा फिश हेड भी बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गया। आप चाहें तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। लेकिन हम इसका करी बनाएंगे तो इसी तेल में हम डालेंगे एक तेज़पत्ता, इसको मैं तोड़ करके ली हूँ। दो छोटी इलायची, हरी इलायची, इसको भी मैं कूट करके ली हूँ ताकि फ्लेवर निकल करके बाहर आए। दो लौंग, आठ से दस काली मिर्च के दाने और आधा छोटा चम्मच जीरा। अब इन खड़े मसालों को कुछ सेकंड तक फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। जैसे ही खड़े मसालों से खुशबू आने लगे तब समझ जाइएगा मसाले खूब अच्छे से भुन गए हैं। तब हम इसमें डाल देंगे प्याज का पेस्ट। तो मैं यहाँ पे एक मीडियम साइज़ के प्याज को मिक्सी में पीस करके ली हूँ। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर इनको तीन से चार मिनट तक भून लेंगे ताकि जो प्याज का कच्चापन है ना वो निकल जाए। भूनते समय ऐसे बार बार चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे, जिससे कि चारों तरफ अच्छे से कुक हों। तो तीन से चार मिनट हो गए मुझे इनको मीडियम फ्लेम पर भूनते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, प्याज बिल्कुल अच्छे से भुन गए हैं। ये देखिए कलर देखिए बिल्कुल चेंज हो गया है और प्याज का जो भी कच्चापन था वो निकल गया है। अब हम इसमें डालेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। तो मैं यहाँ पे आठ से दस लहसुन के कलियों को, एक इंच अदरक और चार से पाँच हरी मिर्च को कूट करके ली हूँ। आप चाहें तो इन तीनों को पीस करके भी ले सकते हैं या फिर छोटे छोटे टुकड़ों में भी काट करके ले सकते हैं, लेकिन ऐसे कूट करके लेने से इनका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अच्छे से मिला लेंगे इन सभी चीज़ों को और एक मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पर भून लेंगे ताकि इनका भी कच्चापन निकल जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, एक मिनट हो गए मुझे इनको भूनते हुए और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट। तो मैं एक मीडियम साइज़ के टमाटर को मिक्सी में पीस करके ली हूँ। आप चाहे तो टमाटर को छोटे छोटे टुकड़ों में भी काट करके ले सकते हैं। साथ ही में डाल देंगे ड्राई मसाले, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये तीखा कम होता है और इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। और स्वाद अनुसार नमक। तो नमक यहाँ पे ध्यान से डालिएगा, हिसाब से कम ही डालिएगा नमक, क्योंकि हम लोग आलू को मैरिनेट करते समय और फिश हेड को मैरिनेट करते समय नमक पहले भी डाल चुके हैं, तो यहाँ पे नमक ध्यान से डालें। अब इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर मसालों को ढक करके आठ से दस मिनट तक पकाएंगे और बीच बीच में ढक्कन हटा हटा करके चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे, जिससे कि मसाले चारों तरफ अच्छे से कुक हों और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो आठ से दस मिनट हो गए मुझे इनको पकाते हुए लो फ्लेम पर, और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स मसालों से तेल सेपरेट हो रहे हैं और मसाले देखिए कितने अच्छे से भुन गए हैं। तो जब मसाले खूब अच्छे से भुन जाते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है हमारी फिश हेड करी। तो मसालों को खूब अच्छे से भूनें। अब हम इसमें डालेंगे एक कप पानी और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम हाई रखेंगे और ग्रेवी में उबाल आने तक वेट करेंगे। ग्रेवी में उबाल आते ही फ्राई किए हुए फिश हेड डाल देंगे और फ्राई किए हुए आलू भी। साथ ही में डाल देंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे आलूओं को और फिश हेड को अच्छे से ग्रेवी में डुबा दीजिएगा। और अब हम इस टाइम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे। अब हम इनको लो फ्लेम पर ढक करके पाँच से सात मिनट तक पकने देंगे। तो पाँच से सात मिनट हो गए मुझे इनको लो फ्लेम पर पकाते हुए। और ये देखिए फ्रेंड्स हमारी सुपर टेस्टी सुपर डिलीशियस, आप इसको फिश हेड पोटैटो करी भी बोल सकते हैं, बन के रेडी है एकदम आसान तरीके से। तो पहले आलूओं को चेक कर लेते हैं। ये देखिए, देख रहे हैं फ्रेंड्स, बहुत ईजिली ये मैश हो जा रहे हैं। आलू तो ऑलरेडी सेवेंटी फाइव परसेंट तक कुक हो गए थे और पच्चीस परसेंट तक अभी ढक करके पकाए हैं तो कुक हो गए हैं। तो आलू बिल्कुल अच्छे से कुक हो गए हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और ऐसे हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। और अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और ढक करके इनको दो से तीन मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि हरा धनिया का फ्लेवर इसमें अच्छे से चला जाए। उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी super tasty super delicious fish head potato curry बन के तैयार है। आप इसे रोटी, चावल या फिर चाहे जैसे भी खाइए, सबके साथ ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। फिश हेड तो फिश करी के साथ हमेशा खाते ही हैं, पर फ्रेंड्स इस तरीके से एक बार ज़रूर बना करके देखिएगा। ये रेसिपी आपको और आपके फैमिली को बहुत ही पसंद आएगी। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बनाने का तरीका देखिए ना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो फ्रेंड्स रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई टेस्टी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।